ठीक है, चलो वीडियो सॉल्व करो, आ, मतलब वीडियो पॉज करो और सॉल्व करने की कोशिश करो, देखो खुद ट्राई करो, देखो होता है। ये भी एक क्वेश्चन है, बच्चे डाउट में इसको लेके आते हैं। हाँ, कुछ बच्चों को इसमें डाउट रहता है। कहता है मिली वोल्ट मीटर। अब एक वोल्ट मीटर क्या होता है यार, ऐसे कुछ होता है वोल्ट मीटर जो कि पोटेंशियल डिफरेंस, अ, मेजरमेंट करता है किसी रेजिस्टेंस के क्रॉस। अगर एक रेजिस्टेंस एक्स है तो इसके क्रॉस जो वोल्ट मीटर है वो हम पैरेलल में, अ, अ, ऐसे लगाते हैं। अगर इसका रेजिस्टेंस मेजरमेंट करना हो या ऐसे कुछ समझ लो, ऐसे नहीं थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे। तो यहाँ से समझाने का एक रेजिस्टेंस एक्स है, इसके अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस मेजरमेंट करना पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच का डिफरेंस, तो इसके अक्रॉस मैं एक वोल्ट मीटर कैलकुलेट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो वोल्ट मीटर है, ये इसकी यहाँ पे वोल्ट मीटर मतलब पॉइंट वन और पॉइंट टू की जो पोटेंशियल डिफरेंस है, इसका रेंज है 25 milli volt, 25 milli volt, 10 की power minus three volt potential difference और वन और टू का मेजरमेंट कर सकता है। बट देखो अब यहाँ क्या होता है, आइडियल केस में, आइडियल केस में, आइडियल केस में इसकी रेजिस्टेंस अक्रॉस द वोल्ट मीटर वो होती है जीरो होती, अ, इन्फिनिटी होती है, रेजिस्टेंस इन्फिनिटी होती है। इसका, इसमें इसकी जो रेजिस्टेंस होती है वो इन्फिनिटी होती है, क्योंकि यहाँ से जो मेन करंट आ रही है वो इसमें कम से कम करंट जाए मेरे भाई, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा करंट जाएगी तो ये रीडिंग तो ख़राब हो जाएगा ना इसके अक्रॉस, और इसमें करंट आई तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस का मेजरमेंट है V is equal to I X, वो तो गलत आ जाएगा ना। तो आइडियल वोल्ट मीटर की रेजिस्टेंस ज़्यादा से ज़्यादा रखी जाती है, इन्फिनिटी रखी जाती है थ्योरेटिकली, पर प्रैक्टिकली, अ, मतलब इन्फिनिटी पॉसिबल नहीं है तो रख लो जितना ज़्यादा ज़्यादा रखना चाहते हो। तो ये कॉन्सेप्ट इधर हमें लगेगा। चलो अब कहता है ये जो वोल्ट मीटर है रेंज कितना मेजरमेंट कर सकता है वोल्ट मीटर 25 यहाँ पर जो मिली वोल्ट है। अब कहता है कन्वर्टेड इनटू आमीटर। अब वोल्ट मीटर को आमीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं यार, अगर ये एक वोल्ट मीटर है तो वोल्ट मीटर को आमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं और आमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो वोल्ट मीटर को आमीटर में कन्वर्ट करते हैं हम, और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं शंट। तो ये जो पूरा डिवाइस है, ये समझने की कोशिश करना, ये जो पूरा डिवाइस नया डिवाइस जो बना ये, ये करंट की कैलकुलेशन दे सकता है। तो ये पूरा जो डिवाइस डॉट डॉट बना वो एक आमीटर बना ये, और ये जो आमीटर है पूरा करंट कैलकुलेट दे रहा 25 ampere. This is the main current I, यहाँ से जो मेन करंट आई आ रही है वो।
तो ये <clears throat> तो ये जो वोल्ट मीटर है शंट कनेक्ट कर दिए, आ, आ मीटर बन गया और इसकी रीडिंग 25 ampere है और वो खुद जो वोल्ट मीटर था खुद 25 milli volt इतना रीड कर सकता है। तो हमें शंट की ज़रूरत कितनी होगी, how much shunt is calculated. ये जो शंट है स्मॉल रेजिस्टेंस होता है, बाईपास होता है, ठीक है। तो ये शंट स्मॉल रेजिस्टेंस कितनी हो उसकी हमें कैलकुलेशन करनी है। तो चलो अब इसकी कैलकुलेशन करने के लिए हम सबको पता है कि यहाँ से जो मेन करंट आएगी, हाँ समझने की कोशिश करना, यहाँ से जो मेन करंट आ रही है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी, एक हो जाएगी आई भी कुछ वोल्ट मीटर में चली जाएगी और एक हो जाएगी I S कुछ रेजिस्टेंस में चली जाएगी। तो पॉइंट वन और पॉइंट टू के अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस देखोगे तो इस वोल्ट मीटर का कुछ तो रेजिस्टेंस होगा, आइडियली तो इनफाइनाइट होगा पर थ्योरेटिकली कुछ तो होगा ना यार। तो उसको मैं आ, कुछ आर भी बोल देता हूँ। तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है I B R B must be equal to I S और शंट का रेजिस्टेंस, पोटेंशियल डिफरेंस पैरेलल में इक्वल होंगे। अब ये जो आई बी और I S ये, ये potential difference across the volt meter है, जो वोल्ट मीटर की रेंज है वही तो ये वाली जो है वही तो ये तो पोटेंशियल डिफरेंस है वन और टू वोल्ट मीटर की रेंज। तो ये जो आई बी और ए है यहाँ से, तो इसमें जो I S की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी, I S की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी I minus I B. I S की जो वैल्यू आ जाएगी current across the volt meter I B minus I S. अब यहाँ से ये जो आई बी है ये पूरी वैल्यू, ये पूरी वैल्यू वो तो रेंज ही है, वोल्ट मीटर की रेंज है जो कि 25 दिया हुआ है। तो यहाँ से जो आ, मैं I S की वैल्यू डाल दूं तो आई माइनस आई बी, यहाँ से आई माइनस आई बी और शंट और that is volt meter की पोटेंशियल डिफरेंस रेंज हमें निकालना है I S, तो एस निकालना, तो एस की वैल्यू भी और main current, current through the volt meter, current through the volt meter I B. अब यहाँ से अभी अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट बताया कि जो आई बी है इसमें हम कोशिश करेंगे कि मिनिमम से मिनिमम करंट जाए। थ्योरेटिकली इनफाइनाइट रेजिस्टेंस, अगर थ्योरेटिकली देखोगे तो इसमें तो कोई करंट ही नहीं जाएगी यार, इनफाइनाइट रूट है, तब तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट रीडिंग आ जाएगी। इसमें कुछ ना कुछ करंट चली जाती है तो रीडिंग खराब आती है, तो कुछ करंट कितना, बहुत कम, तो बहुत कम कभी-कभी दिया रहता, कभी-कभी नहीं दिया रहता। तो वोल्ट मीटर में करंट दिया नहीं है तो इसके कंपेयर में करंट बहुत छोटा है, तो उस करंट को मैं नेग्लेक्ट कर दूंगा।
तो यहाँ से आई बी की जो वैल्यू हो गई वो हो गई गायब। तो आई भी जो होती है वो अप्रोच टू ज़ीरो हो जाएगी इसके कंपेयर में। अगर रख भी दोगे तो क्या फ़र्क पड़ा है, बहुत कम ज़्यादा फ़र्क तो नहीं आएगा, तो दिया ही नहीं है तो कहाँ से रखूँगा, सपने तो नहीं आ रहा है ना मेरे को। तो S is equal to volt upon I, तो यहाँ से जो वोल्ट है वो कितना आ जाएगा भाई, वोल्ट मीटर की रीडिंग देखो पूरा रेंज दिया था 25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और यहाँ से करंट इसमें दिया था, कितनी करंट दी थी, ट्वेंटी फाइव ampere था। आई जो मेन करंट है वो 25 ampere, तो 25 ने 25 को, तो शंट की वैल्यू 0.001 ओम आ जाएगी। This is the final solution, मतलब आ जाएगा 0.00, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हम लोग का सही है। इतना ओम भाई, ओम कौन लिखेगा।